आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे आर्ट्स विभाग की ट्वेल्थ क्लास। तो आज मैं आपको 55 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा हिस्ट्री का, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट है। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिस्ट्री के टॉप 25 questions की। देखिए, आर्ट्स पढ़ने वाले जितने भी मेरे छोटे भाई बहन हैं उनके लिए अलग से क्लासेस आपको प्रोवाइड किया जाएगा हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का और पॉलिटिकल साइंस का। तो आप बिल्कुल घबराए नहीं, आपको क्लासेस अलग से ज़रूर मिलेंगे, आपकी तैयारी अच्छी से कराई जाएगी। और ये जो मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ ये तो इम्पोर्टेंट है ही, इसे आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे हिस्ट्री के बारे में टॉप 55 questions की। एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझते चलिएगा। देखिए, सबसे पहले बात करें हिस्ट्री, तो सबसे पहले आपको ये जानना बेहद ही ज़रूरी है कि फादर कौन है। और आपको बिल्कुल भी मालूम है पिता हिस्ट्री के आपके हो गए हीरोडोटस, याद रखिएगा हीरोडोटस। अब इनके जन्म की बात करें तो चार सौ चौरासी बी सी ई, पहले बी सी ई का फुल फॉर्म आप लिख लीजिए, before common era, before common era. मृत्यु की बात करें हीरोडोटस की तो 425 बी सी ई, ठीक है। चूंकि आपको मालूम है कि बी सी ई में घटते हुए आपका आएगा, तो जन्म हीरोडोटस का कब? चार सौ चौरासी बी सी ई, मृत्यु की बात करें तो 425 बी सी ई, ठीक है। अब इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी करते हैं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे। इतिहास के पिता हीरोडोटस, जन्म चार सौ चौरासी बी सी ई, मृत्यु 425 बी सी ई। यूनान के प्रथम इतिहासकार एवं भूगोलवेत्ता थे, यानी कि इतिहासकार के साथ साथ ये भूगोल के भी क्या थे? जानकार थे। कौन? यूनान के प्रथम इतिहासकार हीरोडोटस जी। हीरोडोटस का संस्कृत नाम हरिदत्त था। हीरोडोटस का संस्कृत नाम क्या था? हरिदत्त था। इनके द्वारा लिखित पुस्तक हिस्टोरिका थी, आपको बिल्कुल मालूम है इनके द्वारा लिखित पुस्तक का नाम हिस्टोरिका, ठीक है। तो ये आपका हो गया हीरोडोटस के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चंस नंबर वन की तरफ, जो कि हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड है। तो हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? तो आंसर आपका हो जाएगा दयाराम साहनी जी ने। पहला आपका प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? तो दयाराम साहनी जी ने। दूसरा आपका क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो याद रखिएगा मोहनजोदड़ो, सिंधु, हड़प्पा, रावी। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे और हड़प्पा आपका हो जाएगा रावी नदी के किनारे। बेहद ही आसान है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? बात करें हड़प्पा सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी तो आंसर आपका हो जाएगा नगर योजना, यानी कि नगरीय। हड़प्पा सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषता नगरीय, या आप आंसर बोल सकते हैं नगर योजना। चौथा आपका प्रश्न है कि किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? चौथा आपका प्रश्न है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो। किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो। पांचवा आपका प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था, कैसा था? नगर पालिका जैसा। पांचवा प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन कैसा था? तो आंसर आपका हो जाएगा नगर पालिका, म्यूनिसिपैलिटी, जिसका वर्ड होता है। पांचवा आपका प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन कैसा था? नगर पालिका जैसा। छह नंबर आपका है कि सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन था? तो आंसर आपका हो जाएगा लोथल। छह नंबर आपका प्रश्न, सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन था? तो लोथल। सातवां प्रश्न, सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो आंसर आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो से। सातवां प्रश्न, सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? तो आंसर आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो। आठवां प्रश्न आपका है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे? तो पशुपति महादेव। महादेव याद रखिएगा। नौ नंबर आपका प्रश्न है, मृतकों का टीला, ये तो कितना बार आ चुका है आपके Exam में। तो मृतकों का टीला मोहनजोदड़ो, ठीक है, मृतकों का टीला किसे कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो को। दसवां आपका प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता के लोगों को किस धातु का ज्ञान नहीं था, यानी कि किस मेटल के बारे में सिंधु सभ्यता के लोग नहीं जानते थे? तो आंसर आपका हो जाएगा लोहा, आयरन। ग्यारह नंबर प्रश्न आपका है कि कालीबंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? ग्यारह नंबर प्रश्न, कालीबंगा भारत के किस राज्य में अवशिष्ट है या स्थित है? तो आंसर आपका हो जाएगा राजस्थान। बारह नंबर प्रश्न, मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके Exam के लिए। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? तो आंसर आपका हो जाएगा सिंधी। तेरह नंबर प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? आपको बताना है।
देखिए, हड़प्पा सभ्यता के पतन के कई कारण थे, जिसमें मेन जो आपका मुख्य कारण मैं तीन आपको बता रहा हूं, विदेशी आक्रमण, प्राकृतिक, ठीक है, प्रकोप, मानवीय कारण। ये थे हड़प्पा सभ्यता के पतन के प्रमुख कारण। कौन कौन? विदेशी आक्रमण, प्राकृतिक कारण, मानवीय कारण। चौदह नंबर आपका प्रश्न है, सिंध का बाग किसे कहा जाता है? चौदह नंबर प्रश्न, सिंध का बाग किसे कहा जाता है? आंसर आपका हो जाएगा मोहनजोदड़ो। पंद्रह number question very very important है आपके Exam के लिए। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो आंसर आपका हो जाएगा कांस्य युग की। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग की। एक एक क्वेश्चंस आपके Exam के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, तो आप अच्छी तरह से सुनते चलिएगा कि आपको बिल्कुल याद ही हो जाए। दो बार मैं इसीलिए रिपीट कर रहा हूं कि आपको याद ही हो जाए। तो पंद्रह नंबर प्रश्न आपको मालूम चल गया कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, तो भाई कांस्य युग की। सोलह नंबर प्रश्न, सिंधु समाज में समाज का स्वरूप कैसा था? कहने का अर्थ है कि मातृसत्तात्मक था या पितृसत्तात्मक था, तो आप याद रखिएगा सिंधु समाज में समाज का स्वरूप मातृसत्तात्मक था, यानी कि माता की प्रधानता थी। सत्रह नंबर प्रश्न, कालीबंगा किस नदी के किनारे अवशिष्ट था? तो आंसर आपका हो जाएगा सरस्वती। अठारह नंबर प्रश्न, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? तो आंसर आपका हो जाएगा त्रिभुजाकार। अठारह नंबर प्रश्न, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? तो आंसर आपका हो जाएगा त्रिभुजाकार। उन्नीस नंबर प्रश्न, रखाल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो की अवशेष किस वर्ष मिले थे? उन्नीस नंबर प्रश्न आपका है कि रखाल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले थे? तो आंसर आपका हो जाएगा 1922 ईस्वी। आंसर 1922 ईस्वी। बीस नंबर आपका प्रश्न है कि हड़प्पा संस्कृति आधारित थी किस पर? तो व्यापार पर। इक्कीस नंबर प्रश्न, हल से जूते खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन आपका है कि हल से जूते खेत, यानी कि जो खेत जोता गया था हल से, वो साक्ष्य कहाँ से मिला है, किस जगह से मिला है, वो आपको बताना है। तो हल से जूते खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा कालीबंगा। ट्वेंटी टू, किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया? तो आंसर आपका हो जाएगा रोपड़। देखिए रोपड़ एक ऐसा जगह है जहां पर महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया था, तो आंसर आपका हो जाएगा रोपड़, जहां पर महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया। ट्वेंटी थ्री, पशुपति महादेव की मुहर में कौन कौन सा जानवर का जिक्र किया गया? तो आंसर आपका हो जाएगा हाथी, बाघ, भैंस। ठीक है, आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करते रहिएगा, क्योंकि शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा यदि आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लग रहे होंगे तो। तो 23 नंबर क्वेश्चन की बात करें, पशुपति महादेव, पशुपति महादेव की मुहर में कौन कौन से जानवर का जिक्र है भाई? तो आंसर आपको हो जाएगा हाथी, बाघ, भैंस। तो ये आपके हो गए 23 क्वेश्चन। अब बात करते हैं 24, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप कैसा है? 24 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके Exam के लिए। हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप कैसा है? तो आंसर आपका हो जाएगा शहरीय सभ्यता। क्या, कौन सी सभ्यता? शहरीय सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप कैसा है? शहरीय सभ्यता। 25 नंबर क्वेश्चन आपका है कि लोथल किस नदी पर स्थित है? कितना बार Exam में आपका आया हुआ है, यदि आप तैयारी अच्छी तरह से कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको जरूर मिला होगा। लोथल किस नदी पर स्थित है? तो आंसर आपका हो जाएगा भोगवा। 26, बिंबिसार का संबंध किस वंश से था? 26 नंबर क्वेश्चन आपका है कि बिंबिसार का संबंध किस वंश से था? तो आंसर आपका हो जाएगा हर्यक वंश। 27 नंबर, भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? 27 नंबर क्वेश्चन आपका है कि भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो आंसर आपका हो जाएगा समुद्रगुप्त को, यानी कि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। 28, मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? 28 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? तो आंसर आपका हो जाएगा राजगृह। मगध की प्राचीन राजधानी कहाँ थी? तो आंसर आपका हो जाएगा राजगृह। 29, मौर्य का प्राचीनतम राजवंश कौन था? यानी कि मौर्य वंश का प्राचीनतम राजवंश कौन था? तो आंसर आपका हो जाएगा हर्यक वंश। 30 नंबर, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? आपको बिल्कुल मालूम है चंद्रगुप्त मौर्य। बेहद ही आसान क्वेश्चन आपके लिए। 30, मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य। 31 नंबर, मेगास्थनीज किस यूनानी शासक के राजदूत के रूप में पाटलिपुत्र आया था? 31 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। मेगास्थनीज किस यूनानी शासक के राजदूत के रूप में पाटलिपुत्र आया था? तो आंसर आपका हो जाएगा सेल्यूकस। मेगास्थनीज किस यूनानी शासक के राजदूत के रूप में पाटलिपुत्र आया था? तो आंसर आपका हो जाएगा सेल्यूकस।
थर्टी टू, चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म को मानने वाला था? तो आंसर आपका हो जाएगा जैन धर्म। चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म को मानने वाला था? जैन धर्म। थर्टी थ्री, कलिंग युद्ध का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? तो तेरहवें शिलालेख में, यानी कि अभिलेख में। थर्टी थ्री, कलिंग युद्ध का वर्णन किस अभिलेख में मिलता है? तो तेरहवें अभिलेख में मिलता है। Thirty four, very very important question, Shaka Samvat की शुरुआत कब से मानी जाती है? अठहत्तर ईस्वी। चौंतीस नंबर आपका प्रश्न है कि शक संवत की शुरुआत कब से मानी जाती है? तो आंसर आपका हो जाएगा अठहत्तर, यानी कि सेवेंटी एट ईस्वी। पैंतीस नंबर प्रश्न, अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित हुआ? पैंतीस नंबर आपका प्रश्न है, अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित हुआ? आपको आंसर बिल्कुल मालूम है, श्रीलंका। और आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है, श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? अशोक द्वारा प्रचारित बौद्ध धर्म कहाँ प्रचलित हुआ? ये इसका आंसर आपका है श्रीलंका। और आपको कमेंट बॉक्स में क्या जवाब देना है? श्रीलंका की राजधानी। देखिए शेयर आप लोग जरूर करते रहिए, लाइक भी करते रहिए। थर्टी सिक्स आपका है कि महाभारत किसने लिखा? बेहद ही आसान क्वेश्चन आपके लिए, वेद व्यास जी ने। थर्टी सेवन रामायण किसने लिखा? तो वाल्मीकि जी ने लिखा। रामायण किसने लिखा? वाल्मीकि जी ने लिखा। थर्टी एट पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह। पुराणों की संख्या अठारह। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि रामचरितमानस किसने लिखा है? रामचरितमानस किसने लिखा है? तो आंसर आपका हो जाएगा तुलसीदास जी ने। उनचालीस नंबर क्वेश्चन, रामचरितमानस किसने लिखा है? तो तुलसीदास जी ने। चालीस नंबर आपका प्रश्न है कि महाकाव्य कितने हैं? देखिए चालीस नंबर आपका प्रश्न है कि महाकाव्य कितने हैं? तो दो हैं, कौन कौन? महाभारत और रामायण। तो महाभारत और रामायण ही दो महाकाव्य हैं। फोर्टी वन, प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि प्रयाग प्रशस्ति का संबंध किस गुप्त शासक से है? तो आंसर आपका हो जाएगा समुद्र गुप्त से। प्रयाग प्रशस्ति का संबंध गुप्त समुद्र गुप्त से है, ठीक है। बयालीस नंबर, पंचतंत्र की रचना किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। तो आंसर आपका हो जाएगा विष्णु शर्मा जी ने। पंचतंत्र की स्थापना किसने किया? विष्णु शर्मा जी ने। फोर्टी थ्री, मनुस्मृति के रचयिता कौन है? मनुस्मृति के रचयिता, तो आंसर आपका हो जाएगा मनु। फोर्टी फोर, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। फोर्टी फोर नंबर आपका क्वेश्चन है कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? तो आंसर आपका हो जाएगा संस्कृत। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि आईने अकबरी किसने लिखा? पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, आईने अकबरी किसने लिखा? तो आंसर आपका हो जाएगा अबुल फजल ने। फोर्टी सिक्स, तंबाकू का सेवन सबसे पहले किस मुगल सम्राट ने बंद करवाया? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। फोर्टी सिक्स नंबर आपका क्वेश्चन कह रहा है कि तंबाकू का सेवन सबसे पहले किस मुगल सम्राट ने बंद करवाया? चलिए आपको ऑप्शन भी दे देते हैं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, तीन ही में से आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। देखिए प्रश्न भी आप बढ़िया से समझ लीजिए। तंबाकू का सेवन, तंबाकू का वर्ड होता है tobacco, T O B A double C O, T O B A double C O, तंबाकू का सेवन सबसे पहले किस मुगल सम्राट ने बंद करवाया? Option A Akbar, option B Shahjahan, option C Jahangir. Forty seven, Akbar ने अपना वित्त मंत्री किसे नियुक्त किया? Forty seven number very very important आपके लिए। अकबर ने अपना वित्त मंत्री किसे नियुक्त किया? तो आंसर आपका हो जाएगा टोडर मल को। टोडर मल को अकबर ने अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया। 48, आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? 48 नंबर क्वेश्चन आपका है कि आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो आंसर आपका हो जाएगा पाँच। आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो आंसर आपका हो जाएगा पाँच। 49, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? 49 नंबर क्वेश्चन आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस पर भी डबल मार्क कर दीजिएगा। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो आंसर आपको हो जाएगा पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी, यानी कि 1576 ईस्वी को। 50 नंबर क्वेश्चन आपका है कि तानसेन का मकबरा कहाँ है? 50 नंबर आपका है कि तानसेन का मकबरा कहाँ है? तो आंसर आपका हो जाएगा ग्वालियर। 51, बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है? तो आंसर आपका हो जाएगा बाबर नामा। इक्यावन नंबर आपका प्रश्न है कि बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है? तो आंसर आपका हो जाएगा बाबर नामा। 52, स्थापत्य कला का विकास सबसे अधिक किसके समय हुआ? 52 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, बढ़िया से समझिएगा। स्थापत्य कला का विकास, स्थापत्य कला का विकास सबसे अधिक किसके समय हुआ? तो आंसर आपका हो जाएगा शाहजहां। शाहजहां के समय स्थापत्य कला का विकास सबसे अधिक हुआ। और एक वर्ड है tenure, T E N U R E, tenure का हिंदी होता है शासनकाल। ये आप नोट कर लीजिए कहीं कॉपी में, T E N U R E, tenure का हिंदी क्या होता है? शासनकाल। तिरपन नंबर में आपका तीन प्रश्न हो जाएगा, तो तिरपन, चौवन, पचपन। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी आपको बिल्कुल मालूम है। दूसरा पंद्रह सौ छप्पन और तीसरा चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को तीसरा आपका पानीपत का युद्ध हुआ था। पहला का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए 53, प्रथम युद्ध कब? 1526, दूसरा 1556 और तीसरा 14 जनवरी 1761। 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ, 1556 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ। तो ये आपके हो गए टॉप 55 क्वेश्चंस आपके हिस्ट्री के।
आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि जो मैं अगला वीडियो आपका अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप इन जो मैंने अभी क्वेश्चंस बताया उसको आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और अच्छी तरह से एग्ज़ाम देने से पहले एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। और जब भी समय मिले आपको ना तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछा है उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, ठीक है ना। ओके, धन्यवाद।